आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया है कि electric field between the parallel plates of a parallel plate capacitor कैसे चेंज करेगा अगर चार्ज ऑन प्लेट्स जो होता है वो डबल हो जाता है। ठीक है, देखिए इस तरीके का हमारे पास पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है और इनके ऊपर जो चार्ज है वो इनिशियली हम क्या लेते हैं, सपोज करो ये यहाँ पे चार्ज है, इस तरीके से चार्ज होगी। ठीक है, तो इनिशियली सपोज करते हैं यहाँ पे Q1 जो चार्ज है वो Q के इक्वल है। ठीक है, ये एरिया इसका सेम है, ये इसकी सेपरेशन D है। ठीक है, और इसकी पोटेंशियल डिफरेंस इनिशियल केस में V1 ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ से यहाँ का जो पोटेंशियल डिफरेंस है दोनों प्लेट्स का वो कितना है, V1 है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए, तो इसकी CAPACITANCE कितनी लिखेंगे हम, CAPACITANCE, तो CAPACITANCE जो हम लिखेंगे C1 वो क्या लिखोगे, A epsilon naught upon D। ठीक है, या फिर मान के चलते CAPACITANCE C1 है। ठीक है, और चार्ज Q है और Q1 है और इसकी पोटेंशियल डिफरेंस V1 है, तो आप रिलेशन क्या लिखोगे C Q V का, तो आप लिखोगे Q1 equals to C one into V one. ठीक है, मतलब V1 equals to क्या हो जाएगा, Q1 upon C one. अब यही CAPACITANCE में क्या करते हैं हम, चार्ज को सिर्फ डबल कर देते हैं। ठीक है, चार्ज को सिर्फ डबल कर देते हैं, मतलब Q2 जो हो जाएगा वो 2Q के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, और ये जो अब देखो इसकी जो CAPACITANCE होगी वो पहले भी चेंज नहीं होगी, मतलब C1 में भी और C2 दोनों में CAPACITANCE सेम रहेगी, क्योंकि A और D और एप्सिलॉन नॉट को तो हम चेंज नहीं कर रहे हैं या इसके बीच का मीडियम को। तो सपोज करो ये C के इक्वल होता है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, V1 equals to Q upon C। ठीक है, this is equation number one. Now अब सेकेंड में केस में क्या करें, Q2 को टू टाइम्स ऑफ Q कर दे रहे हैं। ठीक है, CAPACITANCE, CAPACITANCE तो सेम है, तो V1 इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V2 इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारे पास, Q2 upon C two. ठीक है, तो क्या हो जाएगा two Q upon C, this is equation number two. अब आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए सिंस कि जो अगर सपोज करो यहाँ पे किसी एक इंस्टेंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई है और इनकी पोटेंशियल डिफरेंस अगर वी है और इसका जो सेपरेशन डी है, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा जाता है between the plates, electric field between the plates, ठीक है, वो क्या होगा, ई जो होता है, ई इक्वल्स टू क्या होता है, वी अपॉन डी के इक्वल होता है, और डी अगर कांस्टेंट है दोनों केस में तो ई जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, वी। तो आप क्या बोल सकते हो कि E two upon E one equals to V two upon V one आएगा। अब from equation one and two से हम क्या लिख सकते हैं, देखिए इसको लिख सकते हैं वी टू को टू क्यू अपॉन सी और इसको लिख सकते हैं Q upon C from equation one and two. ठीक है, वन एंड टू से। अब यहाँ पे देखिए Q upon C, Q upon C cancel हो जाएगा, तो E two upon E one जो आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, टू के इक्वल आ जाएगा।
ठीक है? E two upon E one हमारे पास क्या आ गया? टू के मतलब ई टू जो हो जाएगा वो two times of E one हो जाएगा। मतलब डबल हो जाएगा इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ठीक है? हमारे पास जो क्वेश्चन पूछा गया था कि, कि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में क्या चेंज आएगा तो electric field will be doubled ठीक है? और यही हमारा आंसर भी इस क्वेश्चन के लिए हो जाएगा। Will be doubled तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।